नमस्कार दोस्तों, मेरे साथ प्रदीप भंडारी के साथ में Zee news पे, जी मीडिया नेटवर्क पर एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे साथ में आज जो शख्स मौजूद हैं, महाराष्ट्र और देश की जनता आज उनको सुनना चाहती है। मेरे साथ महाराष्ट्र के deputy chief minister और भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर devendra fadnavis जी जुड़ रहे हैं मेरे साथ में Zee news पे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देवेंद्र जी।
Thank you, धन्यवाद।
देवेंद्र जी, आज पूरी देश की जनता कई मुद्दों पे आप, आपके ओपिनियन को सुनना चाहती है और मैं इस इंटरव्यू को शुरू करना चाहता हूं। अगर मैं पूरे इलेक्शंस को देखूं दो फेज के बाद में, दो फेज के इलेक्शंस खत्म हो चुके हैं। अब ऑपोजिशन एक बड़ा आरोप हमेशा से कॉन्स्टेंटली लगा रही है कि भारतीय जनता पार्टी दो फेज के इलेक्शंस के बाद में बैकफुट पे आ गई है, इसीलिए ये पूरा इलेक्शन जो है वो मुस्लिम रिजर्वेशन के ऊपर आकर रख दिया है। और इसमें यह कहा जा रहा है कि सबसे ज़्यादा bjp को ऑपोजिशन की तरफ से अगर नुकसान कहीं होगा तो वो महाराष्ट्र में होगा। इस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, अपोजिशन हमेशा इसी प्रकार की बातें कहते हैं। ये वही लोग हैं जो पिछले समय कहते थे जब चुनाव संपन्न हो रहा था कि bjp की 180 सीटें आएगी, 190 सीटें आएगी, और चुनाव के बाद भी ये कहते थे कि अब तो bjp की सरकार बन ही नहीं सकती है। लोगों ने मोदी जी को 300 से ज़्यादा सीटें दे दी है। और मैं जब उनकी साइकोलॉजी में जाकर देखता हूँ तो मुझे ध्यान में आता है कि किसी भी चुनाव हो, युद्ध हो, अपने लोगों का मोराल हाई रखना पड़ता है और वो सारी कोशिशें अपने लोगों का मोराल हाई रखने के लिए इस प्रकार की अफवाह वो फैलाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि देश में माहौल बन चुका है मोदी जी को वोट करने का और लोग ये जानते हैं मोदी जी वापस आ रहे हैं। तो ऐसे समय उनके कार्यकर्ताओं को मोटिवेशन कैसे मिले, इसलिए वो ये प्रयास कर रहे हैं। जहाँ तक महाराष्ट्र का सवाल है, मैं आपको साफ शब्दों में कहता हूँ कि मैं कहता ऐसा नहीं, आप देखिए, आप जितने महाराष्ट्र के पोल पंडित है या अलग-अलग प्रकार से, मतलब लोग सट्टा बाजार के भी आंकड़े देखते हैं, अब मैं तो नहीं मानता ये सारी चीज़ों को, पर ये सारी चीज़ें देखने के बाद 13 सीटों का चुनाव हुआ है। सारे लोग ये कहते हैं कि 12 सीटें तो bjp और अलायंस के आज ही चुनकर आई और एक सीट पर थोड़ी कश्मकश है, लेकिन bjp को एडवांटेज है। तो मुझे नहीं लगता कि महाराष्ट्र कोई देश से अलग जाएगा। महाराष्ट्र कल भी मोदी जी के साथ था, आज भी मोदी जी के साथ है और कल भी मोदी जी के साथ ही रहेगा।
ये अ, मुस्लिम रिजर्वेशन के पॉइंट पे मैं आपसे एक स्टैंड इसलिए चाह रहा था क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दो चीज़ें काफ़ी साफ कर दी है कि एक कि संविधान में कोई बदलाव नहीं हो सकता, उसके बावजूद विपक्ष बार बार कह रहा है कि bjp अगर आई और 400 पार का आंकड़ा bjp इसीलिए चाहती है इसे संविधान में बदले। अब साथ में मुस्लिम रिजर्वेशन पे देवेंद्र जी, कई महाराष्ट्र के अंदर भी मैं न्यूज़ में पढ़ रहा था, ग्रुप्स हैं जो डिमांड कर रहे हैं कि उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए धर्म के आधार पर। पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि क्या महाराष्ट्र के अंदर, क्योंकि इस वक्त आपकी सरकार है, या आप कैटेगोरिकली स्पष्ट करना चाहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होगा, पॉइंट नंबर वन। और पॉइंट नंबर टू ये कि ये 400 पार के आंकड़े में इतनी बार आपकी पार्टी के द्वारा कहने के बावजूद विपक्ष क्यों इसको बार बार कर रहा है? आपको लग रहा है इस स्ट्रैटेजी के तहत हो रहा है?
कि बिल्कुल स्ट्रैटेजी के तहत हो रहा है। पहली बात तो ये है कि रोज झूठ बोला तो लोगों को सच लगता है, इस फलसफे को लेकर विपक्ष चल रहा है। विपक्ष स्वयं भी ये जानता है कि सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने ऑर्डर देकर ये कहा है कि the basic structure of Indian constitution can not be amended और उसके अधिकार संसद को भी नहीं है, तो वो तो अमेंड हो ही नहीं सकता है। दूसरा यह है कि मोदी जी ने ये स्पष्ट रूप से कहा है कि जब तक मैं हूं और जब तक bjp है, हम संविधान को किसी को हाथ नहीं लगाने देंगे। और सबसे महत्व की बात यह है, 2014 में भी पूर्ण मेजॉरिटी है, 2019 में भी पूर्ण मेजॉरिटी है, तो अगर ऐसी कोई मंशा होती तो छेड़छाड़ तो हो ही जाती। लेकिन मोदी जी ने तो स्पष्ट किया कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का कॉन्स्टिट्यूशन था, इसीलिए एक चाय वाले का बेटा और चाय बेचने वाला देश का प्रधानमंत्री बना है। तो मुझे लगता है कांग्रेस जब ये उनके ध्यान में आया कि हम इनका मुकाबला इस प्रकार से नहीं कर सकते, when you can not convince people confuse them, इस थियरी पर कांग्रेस और उसके साथ वाले लोग चल रहे हैं। और जहां तक ये मुस्लिम रिजर्वेशन का सवाल है तो इसमें भी संविधान की भूमिका बहुत स्पष्ट है। संविधान जब बन रहा था तो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी के नेतृत्व में जिस समय ये सारी डिबेट्स हुई, उन डिबेट्स में बहुत स्पष्टता से सबने मिलकर ये रिजॉल्व किया कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। और संविधान ने स्पष्ट रूप से ये प्रोवाइड किया कि धर्म के आधार पर रिजर्वेशन नहीं मिल सकता। बावजूद इसके डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी के संविधान को परास्त करने के लिए, उस संविधान के सूत्र को, उसके स्पिरिट को समाप्त करने के लिए कांग्रेस ये प्रयास करती है। कई राज्यों में उन्होंने प्रयास किया, धर्म के आधार पर उन्होंने मुसलमानों को रिजर्वेशन दिया, कभी भी वो टिका नहीं, सुप्रीम कोर्ट में वो हमेशा हारे। अब जाकर कर्नाटक मॉडल वो लाना चाहते हैं और मुस्लिमों को ओबीसी घोषित करके ओबीसी के रिजर्वेशन में उनकी हिस्सेदारी देना चाहते हैं, ओबीसी का रिजर्वेशन कम करना चाहते हैं। तो ये चीज़ों का तो विरोध करना ही पड़ेगा।
क्योंकि ये पहले रंगनाथ मिश्रा की रिपोर्ट भी आई थी, सच्चर कमेटी भी थी, तो कई बार यूपीए ने ऐसी तरीके से कोशिश की है। तो क्या आज आप स्पष्ट करना चाहते हैं कि महाराष्ट्र के अंदर कोई भी ऐसी कोशिश जो है आ ही नहीं सकती?
तो देखिए, हम तो महारा ना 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 मैं मैं आपको बहुत साफ कहता हूँ, हम संविधान के अनुसार चलते हैं।
क्योंकि ये ओबीसी कास्ट के अंदर मुस्लिम्स को लाने की कोशिश की जाती है। जी,
डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी का संविधान हमारे लिए सर्वोपरि है और उस संविधान ने बहुत स्पष्ट शब्दों में कहा है धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता। अगर कोई ये बात कहता है कि हम धर्म के आधार पर देंगे तो संविधान के विरोधी है।
मैं महाराष्ट्र पे आपने बात की, आप काफ़ी कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं Devendra ji, but prime minister Narendra Modi का एक बयान काफ़ी वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने एक भटकी आत्मा का जिक्र करा था और उन्होंने कहा था कि जो लोग जो हैं अगर किसी खुद का खेल अच्छा नहीं होता है तो दूसरे का बिगाड़ने में उनको मज़ा आता है। लोगों ने इसके बाद शरद पवार जी का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि मेरा जो दिल है वो सिर्फ और सिर्फ फार्मर्स के लिए तड़पता है। लोग इसमें कई पंडित्स की आपने बात की, कई पंडित ये कह रहे हैं कि इससे चुनाव पलट सकता है, शरद पवार जी के प्रति वेस्टर्न महाराष्ट्र के अंदर सिंपैथी आ जाएगी, इस पर आप क्या कहना चाहते हैं?
अरे भाई, ऐसी सिंपैथी थोड़ी आती है, और कोई गलत बात तो मोदी जी ने कही नहीं, और मोदी जी ने किसी का नाम ही नहीं लिया है। मोदी जी ने टोपी फेंकी, अब जिसको लगा कि मेरे ऊपर ये बोला गया है उसने अपने सिर में पहन ली। और मैं एक बात बहुत स्पष्ट रूप से बताता हूँ, आज पवार साहब किसानों की बात कर रहे हैं, लेकिन 10 साल वो देश के कृषि मंत्री थे, सबसे ज़्यादा किसानों की आत्महत्याएं उनके काल में हुई है और महाराष्ट्र में हुई है। तो ये जो आत्मा किसानों के साथ है वगैरह, ये जुमलेबाजी है, इसमें कोई मतलब नहीं है। और मैं नहीं मानता कि अभी कोई सिंपैथी वगैरह बची है। लोगों को पता है, लोगों ने सारी चीज़ें देखी है, मोदी जी का राज भी देखा है। तो ये सारी बातें क्या है कि खैर मैंने इस प्रकार की बात नहीं कहनी चाहिए, फिर भी आप क्या कह ही देता हूँ, महाराष्ट्र में हमारे यहाँ कुछ चुनिंदा पत्रकार हैं जो इतने प्रेमी है पवार साहब के कि पवार साहब से गलती भी हो गई तो कहते हैं इनका दाव है, ये तो चाणक्य है, इन्होंने तो दाव खेला है, ऐसा लोग कहते हैं, ऐसी बातें।
आपको भी कई अब लोग महाराष्ट्र के नए चाणक्य रूप के रूप में देख रहे हैं क्योंकि एक पूरी बेसलाइन महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स की चेंज हो गई है। पर देवेंद्र जी, साथ में मैं कहना चाहता हूँ, एक कांस्टेंट मैं नेशनल मीडिया में देख रहा हूँ कि all is not well in Mahayuti. पिछली बार अगर 2019 में हम कंपैरिजन करेंगे तो जब सीटों का वितरण हुआ था, एक मतलब काफ़ी आसानी से सीटों का वितरण हुआ था। अभी जो नेगोशिएशंस चल रहे हैं वो नेगोशिएशंस काफ़ी लंबे चल रहे हैं। थाने की सीट में भी कई बार नेगोशिएशंस के बाद में फाइनली जो है वो डिक्लेयर हुई। अभी पालघर की सीट बची है डिक्लेरेशन करने के लिए। तो कई लोग कहते हैं कि भाई क्योंकि आप जो पहले आपके ओपोनेंट थे आज वो आपके साथ अलायंस के अंदर आ चुके हैं, सो ऐसा तो नहीं कि लीडर्स का आपका अलायंस हो चुका है महायुति के अंदर, पर जो वर्कर है उसके बीच में अलायंस नहीं हुआ है। और ये आपको महाराष्ट्र के अंदर पिछली बार जो आपका 41 का आंकड़ा था उससे नीचे लाने के लिए एक बड़ा का, कारण हो सकता है।
ऐसा है कि हम दो लोग थे तो सीटें बांटना आसान था, तीन लोग हो गए तो निश्चित रूप से कुछ कठिनाइयाँ हमारे सामने आई, आमने सामने लड़े तो भी कठिनाइयाँ हमारे सामने आई, लेकिन हमने 90% सीटों का बंटवारा एक मीटिंग में कर दिया।
दस प्रतिशत सीटों पे हमको समय लगा, लेकिन अब तो बंटवारा हो चुका है। अब इंडिविजुअल पार्टीज़ को उनके कैंडिडेट डिक्लेयर करने हैं। जैसे थाने है, दक्षिण मुंबई है, नासिक है, ये तो शिवसेना के पास है, पालघर हमारे पास है, वो उनके कैंडिडेट डिक्लेयर करेंगे, हम हमारे कैंडिडेट डिक्लेयर करेंगे।
आपने इसको बड़ा मतलब बहुत ही आसानी से आंसर कर दिया, पर मैं इसलिए पूछ रहा हूँ देवेंद्र जी क्योंकि एक मीडिया में रिपोर्ट भी आई थी कि bjp ने कहा है कि उनके सीटों के ऊपर एकनाथ शिंदे या बाकी के अलायंस पार्टनर जो कैंपेन नहीं करेंगे, उनको स्टार कैंपेनर के रूप में नहीं चाहिए, उनको सिर्फ स्टार कैंपेनर के रूप में Devendra Fadnavis, prime minister Narendra Modi और बाकी bjp के सीनियर लीडर्स चाहिए। तो क्या
देखिए, ये एकदम गलत बात है। मूल रूप से हम लोगों ने इलेक्शन कमीशन को हमारे स्टार प्रचारकों की लिस्ट में मुख्यमंत्री जी का, अजित पवार जी का, सभी का नाम भेजा था। हमको नोटिस आया और उन्होंने कहा भले ही अलायंस पार्टनर हो, आप उनको कैंपेन में बुला सकते हो, लेकिन आपके स्टार प्रचारकों की लिस्ट में उनका नाम नहीं आ सकता, उनके स्टार प्रचारकों की लिस्ट में उनका नाम आएगा और उनकी लिस्ट में आपका नाम नहीं आ सकता। उनकी लिस्ट में उन्होंने प्रधानमंत्री जी का नाम भेजा था, उनको नोटिस आया कि प्रधानमंत्री जी का नाम आप नहीं दे सकते, आप उनको बुला सकते हो, लेकिन प्रधानमंत्री जी का नाम bjp के ही स्टार प्रचारकों की लिस्ट में रहेगा। तो इसलिए ये हमारे यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, इलेक्शन कमीशन को प्रॉब्लम है, प्रोसीजरल इशू है, बिल्कुल नहीं।
तो ये सिर्फ प्रोसीजरल इशू था, इसमें कोई ऐसा नहीं था कि bjp के वर्कर्स की डिमांड थी।
हमारी सीटों पर हम शिंदे जी को बुला रहे हैं, हम अजीत दादा को बुला रहे हैं, उनकी सारी सीटों पर मैं जा रहा हूँ, तो हम बिल्कुल एक दूसरे की सीटों पर जा रहे हैं।
देवेंद्र जी कह रहे हैं ना, आपने ना बेसलाइन महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स की चेंज कर दी है, क्योंकि आपका पिछली बार मैक्सिमम वोट शेयर था, पच्चीस परसेंट से ज़्यादा वोट शेयर था, और आपके पुराने दोस्त और इस वक्त जो आपके जानी दुश्मन पॉलिटिकल कह सकते हैं उद्धव ठाकरे, उनकी पार्टी का बीस परसेंट प्लस वोट शेयर था, पर उन्हें पीएम मोदी के नाम पे पूरा वोट मांगा था। अब जितना भी ऑपोजिशन का वोट है, लोग कह रहे हैं कि स्ट्रैटेजी देवेंद्र फडणवीस की रही थी कि उस वोट को स्प्लिट कर दें, और इस बार जितना भी ऑपोजिशन का जो एनसीपी का वोट था अब वो आधे में बढ़ चुका है, जो शिवसेना का वोट था वो आधे में बढ़ चुका है। क्या इस तहत में ये महायुति बनी थी या ये जो एनालिसिस है ये आप इससे अग्री नहीं करते?
नहीं, देखिए, ये महायुति इसलिए बनी कि 2019 में उद्धव ठाकरे जी ने पीपल्स मैंडेट, लोगों के मैंडेट का कत्ल किया, उस मैंडेट की पीठ में छुरा घोपा और केवल पद की लालसा के लिए उन्होंने इतने सालों के हमारी दोस्ती को ठुकराया। और बाला साहब ठाकरे कहते थे, जिस दिन मुझे कांग्रेस के साथ जाने की आवश्यकता पड़ेगी उस दिन शिवसेना का दुकान बंद कर दूंगा। लेकिन उद्धव जी ने अपने पिता के वचनों को झूठा ठहराते हुए कांग्रेस का दामन थामा, एनसीपी का दामन थामा। उस समय धीरे धीरे जब उनकी सत्ता आगे बढ़ रही थी तो उनकी पार्टी के लोगों को ये ध्यान में आया, हिंदुत्व छूट गया है, विचार छूट गए, जमीन खिसक रही है और वहीं उद्धव जी की पूरी राजनीति बेटे के लिए, आदित्य के लिए चल रही है। जो कद्दावर नेता थे उनको कट्टू साइज किया जा रहा था। तो ऐसे समय उन सभी के अस्तित्व का जब प्रश्न निर्माण हुआ तो उन्होंने फैसला किया कि ये गलत चल रहा है, जो पीपल्स मैंडेट है उस मैंडेट में हमने वापस जाना चाहिए। और वो वापस आए, हमारे साथ आए, हमने सरकार बनाई। यही चीज़ एनसीपी में चल रही थी। एनसीपी में 2014 हो, 2017 हो, 2019 हो, हर समय शरद पवार जी ने bjp के साथ आने के लिए स्वयं हमसे बातचीत की।
शरद पवार जी ने स्वयं 2014 से।
शरद शरद पवार जी ने स्वयं हमसे बातचीत की और ऐन वक्त पर वो पीछे हो गए और अजीत दादा को उन्होंने विलन बनाया। तो अजीत दादा के भी ध्यान में आया कि पार्टी सुप्रिया जी के हाथ में देनी है, इसलिए मुझे विलन बनाया जा रहा है, मेरे लोगों के पर काटे जा रहे हैं, ये पार्टी केवल सुप्रिया जी के लिए चल रही है। तो उन्होंने भी निर्णय लेकर वो भी बाहर आए और हमारे साथ आए। तो ये जो कोई मैंडेट उनका बिखरा, वो हमने बिखरा नहीं है, हमने नहीं बिखेरा है। उनके लालसा के कारण, उनके अहंकार के कारण, सत्ता की चाह के कारण और परिवार में ही सत्ता रखने की चाह के कारण ये हुआ है।
कितनी बार लगभग आपने कहा कि 2014 से Sharad Pawar ji to and fro करने की कोशिश कर रहे थे और अजीत पवार जी को विलन बना रहे थे, तो लगभग कितनी बार, मतलब आपके मल्टीपल टाइम्स बातचीत हुई होगी?
हाँ, तीन बार तो हुई है, बिल्कुल हुई है।
मिनिमम तीन बार बातचीत। अब आपने उद्धव ठाकरे जी का जिक्र किया, वो तो मीडिया के अंदर कह रहे हैं कि देवेंद्र फडणवीस जी ने मुझे कमिटमेंट दिया था कि मेरे बेटे को वो सीएम के रूप में ग्रूम करेंगे, ऐसा ये सच है कि
देखिए क्या होता है ना कि आदमी जब बौखलाता है ना तो उसको आभास होता है, अलग अलग प्रकार से उसको चीज़ें दिखाई पड़ती है, उस प्रकार से उनकी परिस्थितियाँ हो गई है। एक हेल्यूसिनेशन कहते हैं ना, ऐसा हेल्यूसिनेशन हो रहा है उनको।
जी।
तो पाँच साल क्यों नहीं कही ये बात उन्होंने? आज पाँच साल बाद कहते हैं, कभी कहते थे होम मिनिस्टर साहब ने मुझे वर्ड दिया है, अब कहते हैं देवेंद्र फडणवीस। एक बार वो तय तो कर ले। देखिए एक बात मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि सच बोलने के लिए विचार नहीं करना पड़ता और झूठ बोलने के लिए बहुत सोचना पड़ता है, और झूठ बाहर आता ही है। और एक झूठ को छुपाने के लिए जब आप दस झूठ बोलते हो उसमें से आठ झूठ बाहर निकल जाते। ऐसी उनकी अवस्था है। अब उनके झूठ पे से पर्दाफाश हो रहा है हाँ, ये बात मैं पक्का कहता हूँ कि मैंने उनको ये ज़रूर कहा था कि उद्धव जी आखिर आप पार्टी तो अपने बेटे को सौंपने वाले हो, तो कम से कम उसको चुनाव लड़ाओ।
चुनाव लड़ो आपने कहा।
हाँ, कम से कम चुनाव लड़ाओ, ताकि देखिए जो चुनाव लड़ते नहीं है ना, उनको वास्तविकता पता नहीं होती है, तो कम से कम उसको तो वास्तविकता समझे, ये मैंने ज़रूर कहा था।
स्वाभाविक है।
बाकी मेरा दिमाग ठिकाने पे है, इसलिए मैं ऐसी बात नहीं कहता कि मैं आपके बेटे को मुख्यमंत्री बनाऊंगा।
पर वो तो ऐसे शब्द कहने लग गए, निकम्मा जैसे शब्दों का प्रयोग आपके लिए कर रहे हैं। क्या ये डेस्परेशन है क्योंकि वो सत्ता से बाहर हो गए और आपने चुनाव लड़ने की बात की, उद्धव ठाकरे जी ने खुद ने भी चुनाव नहीं लड़ा है, तो आपने क्लियर कहा था कि सिर्फ चुनाव लड़ने की बात की गई थी, आपने कोई ऐसा कमिटमेंट नहीं किया, उद्धव ठाकरे झूठ बोल रहे हैं।
निराशा भी है, हताशा भी है, और निराशा और हताशा के कारण गुस्सा भी है, और कोई रास्ता दिख नहीं रहा है, हार सामने दिख रही है, बड़ी-बड़ी बातें की, कोई साथ देने को तैयार नहीं है।
जी।
ये सारी चीज़ों का गुस्सा हमारे ऊपर निकालते हैं और बहुत गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। धीरे-धीरे उनको कद्दावर नेता बोलना ये भी हमारी गलती होगी, ऐसा उनके भाषण सुनकर आज लगता है। कोई गली का नेता भी जिस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल नहीं करता वो करते हैं। मैंने उनको इतना ही कहा कि मैं भी नागपुर से आता हूँ, उनसे ज़्यादा भयानक शब्द भी मुझे पता है और भाषा भी मुझे आती है, लेकिन मैं कद्दावर नेता हूँ, इसलिए मैं जवाब नहीं देता, वरना जवाब देना बहुत आसान है।
देवेंद्र जी, आप क्योंकि ज़मीन से उठे हुए व्यक्ति हैं, मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि कल मैं उद्धव जी के भाषण को सुन रहा था, तो उन्होंने ये तक बोल दिया कि अगर नरेंद्र मोदी के हाथ में देश को दे दिया तो देश भयावह स्थिति के अंदर चले जाएगा।
नरेंद्र मोदी जी के हाथ में देश दिया तो केवल भ्रष्टाचारियों के लिए भयावह स्थिति तैयार होगी, देश तो आगे जाएगा, देश विकास करेगा।
देवेंद्र जी, ये वाला मैं आपसे हर इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया है कि जो कल तक जिनके ऊपर आप भ्रष्टाचार के आरोप लगाते थे वो आज आपके साथ में अलायंस में आ गए। अब मैंने इसमें ना डिटेल में केसेस के ऊपर मैंने स्टडी किया क्योंकि ये तो है, और मैंने कई में देखा कि कई में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अपोज किया हुआ है, केसेस स्टॉल नहीं हुए हैं, कई में कोर्ट का स्टे है, छगन भुजबल हो गया, कई के अंदर अशोक चव्हाण के केस के अंदर अभी सीबीआई के जुरिस्डिक्शन पे क्वेश्चन उठाया जा रहा है। पर क्या आप देश की जनता को आश्वस्त करते हैं कि जो भी आपके साथ अलायंस पार्टनर्स के अंदर आए हैं उनके अंदर जो पास्ट के केसेस हैं उसके अंदर इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी जो है वो जो जितनी उतनी तीव्रता दिखाएगी जितनी पहले दिखाती थी, प्रोसेस ऑफ लॉ की जो कहते हैं ना टेक्निकलिटीज़ के बीच में केसेस को रफा दफा तो नहीं कर दिया जाएगा?
कि हमारा तो बिल्कुल सीधा कहना है, law will take its course.
किसी का हमने न रोका है न रोकने की कोशिश की है। जैसा आपने कहा, कुछ जगह कोर्ट के निर्णय आए हैं, कुछ जगह कोर्ट के डायरेक्टिव्स आए हैं, उससे जो बदलाव हुआ है वो अलग बात है। बाकी जिनकी केसेस चल रही है वो चलती रहेगी। कोर्ट जब फैसला देगा वो फैसला सबको मंजूर होगा। कोई भारतीय जनता पार्टी के साथ आता है इसलिए उसकी केस खत्म हो गया, ऐसा हम नहीं करेंगे।
तो ऐसे जब अलायंस में कोई कंडीशन नहीं थी।
नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
उद्धव ठाकरे जी के एक ऊपर एक और, कई लोग कह रहे हैं, आप, मैं मीडिया में पढ़ रहा था कि वापस से अगर उद्धव ठाकरे की सीटें कमाई और भारतीय जनता पार्टी एनडीए 35 क्रॉस कर जाएगी तो हो सकता है कि नेक्स्ट असेंबली इलेक्शंस के पहले उद्धव ठाकरे वापस से जो है bjp की महायुति के अंदर शामिल हो जाए। क्या आप कंप्लीट पॉसिबिलिटी को आप डिनाई करते हैं? मैं इसलिए पूछ रहा हूँ, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि नीतीश कुमार जी जब थे उनके खिलाफ भी कहा गया था कभी bjp के अंदर ज्वाइन नहीं करते, राजनीति के अंदर पॉसिबिलिटीज होती पर वो फिर आपके साथ आ गए। इस जीरो पॉसिबिलिटी की उद्धव ठाकरे अब आएंगे?
I totally rule out.
Zero
Zero,
कोई भी किसी भी स्थिति के अंदर अगर कोई राजनीतिक व्यवस्थाएं जरूरत पड़ी तब भी नहीं।
जीरो, कोई व्यवस्था आने नहीं वाली है।
देवेंद्र जी, आपका क्या आंकड़ा है? आप अभी इस वक्त 28 सीटों पर लड़ रहे हैं, पिछली बार 25 में से 23 जीते थे, उसके पहले 24 में से 23 जीते थे। मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि अगर आपने अगर कहा जा रहा है कि पीएम मोदी अगर प्राइम मिनिस्टर पूर्ण बहुमत से बनेंगे, उसमें जो स्विंग स्टेट है वो एक महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे ज़्यादा सीटें आती हैं यूपी के बाद में। आपका क्या आंकड़ा है देवेंद्र फडणवीस जी?
कि मुझे जो दिखाई पड़ता है, पिछले समय हमको 41 सीटें मिली थी, उससे कम तो हम नहीं आएंगे, हमको उसके आगे ही बढ़ना पड़ेगा और बढ़ेंगे।
और bjp?
bjp भी पिछले बार हमारी, अ, करीब, अ, 23 सीटें थी, हम 23 से आगे ही जाएंगे।
मैं इसलिए पूछ रहा हूं। और एक और चीज़ है कि मैं देख रहा हूं कि पहले जितना रिपीटेडली 400 पार bjp कहती थी और bjp के लीडर्स कहते थे, अभी उसकी फ्रीक्वेंसी कम हो गई है। कभी होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर गुवाहाटी में कहा था 400 पार के आखिरी तरफ बढ़ रहे हैं, पर पहले हर दिन या हर दूसरे दिन ये रिपीट किया जाता था और रैली से भी कहा जाता था। इसीलिए लोग कह रहे हैं कि ऐसा तो नहीं bjp थोड़ा अंडर कॉन्फिडेंट हो चुकी है।
लोग कह रहे हैं ना आप 400 पार, अब नेताओं को कहने की जरूरत थोड़ी है। पहले तो हम कहते थे, अब जनता कह रही है 400 पार, तो हमको कहने की, देखिए आप नारा कब लगाते हो? जब जनता से बुलवाना है। अब जनता ही कह रही है, जनता हमारे से नारा लगवा रही है।
तो कोई चुनाव में ये जो एकदम से हिंदू मुस्लिम का नैरेटिव आया है, ये कह रहे हैं लोग कि भाई भारतीय जनता पार्टी अब पहले बात करी थी विकसित भारत की, पहले बात करी थी मोदी की गारंटी की, अब बात करी कि अगर कांग्रेस आई तो S C S T O B C का रिजर्वेशन देके मुसलमानों को दे देगी। तो ये अभी फेज टू के जस्ट पहले ही ये क्यों आया है?
देखिए, अल्ट्रा लेफ्टिस्ट माओवादी माइंडसेट से बना हुआ कांग्रेस का घोषणा पत्र अगर नहीं आता तो ये सारी चीज़ें नहीं आती। जिस प्रकार का घोषणा पत्र उन्होंने दिया है उसको एक्सपोज करना हमारी ड्यूटी है। We are duty bound. हम जनता को बताएं कि देखो तुम्हारे साथ क्या खिलवाड़ होने वाला है, वो बात हम कर रहे हैं। बाकी आप प्राइम मिनिस्टर साहब का भाषण सुनेंगे तो 90% प्राइम मिनिस्टर साहब के मुद्दे ये विकास के होते, विकसित भारत के होते, आम आदमी के होते, गरीबों के होते, दस परसेंट मुद्दों में वो जवाब देते हैं और कांग्रेस को एक्सपोज करते
इसमें कह रहे हैं कि आप ब्रैकेट करना चाह रहे हो कांग्रेस और आपके अलायंस को एंटी हिंदू, और जब ऐसा होगा तो मेजॉरिटी वोट आपकी तरफ आ जाएगा।
हैं। वो तो हमारे साथ है ही, सारा वोट हमारे साथ ही है, तो ये ब्रैकेट वगैरह करने की ज़रूरत क्या है?
अब Devendra ji, towards the last part of my interview में आपसे एक जो केस काफ़ी चर्चा के अंदर है महाराष्ट्र के अंदर, जो सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग हुई है, इसमें और एक्शन लिया जा रहा है, मकोका लग गया है, पर मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि अभी इसमें लेटेस्ट क्या है, क्या बिश्नोई गैंग की जो बात हो रही है, क्या महाराष्ट्र के अंदर उसके और भी लोग एक्टिव हैं, क्या इसमें लेटेस्ट है कि this was an isolated incident?
देखिए, अभी तक तो कोई उनके बहुत लोग एक्टिव है ऐसा दिखाई नहीं पड़ा। ये लोग भी बाहर से आए थे, तो ऐसा कोई गैंग यहाँ एक्टिव है और वो कुछ करेगा इस प्रकार की परिस्थिति नहीं है। लेकिन हम नज़र रखे हैं क्योंकि थ्रेट परसेप्शन भी है और सच हो झूठ हो, लेकिन अगर थ्रेट परसेप्शन जनरेट कोई करने की कोशिश कर रहा है तो जिनको थ्रेट है उनको प्रोटेक्ट करना ये स्टेट की ड्यूटी है। इसलिए हम सारी चीज़ें जो करनी है आवश्यक वो कर रहे हैं।
मेरा आखिरी सवाल देवेंद्र जी, आपके लिए, मैंने आपकी पॉलिटिक्स को बहुत क्लोजली ऑब्जर्व किया है, आप धीरे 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 ज़मीन से उठ के शीर्ष पद पे महाराष्ट्र के अंदर पहुंचे हैं। आगे देवेंद्र फडणवीस के लिए क्या, क्योंकि कह रहे हैं देवेंद्र फडणवीस के लिए भी ये डू और डाई इलेक्शन है, क्योंकि अब ये पूरे के पूरे इलेक्शंस के अंदर बेसलाइन चेंज हुई है। पिछली बार bjp एक तरफा जीती थी, इस बार everything is there on the line. आपके लिए आगे क्या, क्या आपको लग रहा है कि डू और डाई?
ये देखिए, चुनाव तो डू और डाई जैसे लड़ना चाहिए।
जी, पर पर्सनली आपके लिए भी एक बड़ा मैटर है।
पर्सनली मेरे लिए कोई डू और डाई का चुनाव नहीं है, लेकिन मैं इस विचारधारा का आदमी हूँ कि जब आप चाहे लड़ाई लड़ते हो या चुनाव लड़ते हो, अपना सर्वस्व दाव पे लगाना चाहिए, इतनी मेहनत करनी चाहिए। उस प्रकार से मेहनत मैं कर रहा हूँ, उस प्रकार से मेहनत कार्यकर्ता कर रहे हैं, उस प्रकार से मेहनत नेता कर रहे हैं। इसलिए मुझे लगता है कि ये महाराष्ट्र जो है ये मोदी जी के साथ ही जाएगा।
कोई खिचड़ी नहीं पक गई देवेंद्र जी? ऐसा लगता है कि दोनों पहले कुछ अलग थे, सब हो गए, इतने सारे, कोई व्यक्ति आज एक पार्टी में दूसरी तरफ में, थोड़ा दिक्कत नहीं आ रही आपको?
थोड़ा बहुत होता है जब चूंकि सालों से जिनके खिलाफ लड़े उनमें से कुछ हमारे साथ है, कुछ हमारे खिलाफ है, जो हमारे साथ थे वो खिलाफ है। थोड़ा बहुत तो दिक्कत होती है, पर इतनी दिक्कत नहीं है। अब battle lines are clearly drawn hundred percent.
आप कॉन्फिडेंट है पीएम मोदी के नाम पे वोट पड़ेगा? दोस्तों, मेरे साथ में महाराष्ट्र के deputy chief minister Devendra Fadnavis ji, उन्होंने हर सवाल का जवाब दिया। मेरे साथ Zee news पे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।
Thank you, thank you.
Zee News.